Hello guys, welcome back to my channel. सामने है Ertiga VXI CNG और ZXi CNG। आज इस वीडियो में करेंगे कंपैरिजन इन दोनों वेरिएंट के बीच में, जानेंगे कि इन दोनों वेरिएंट में प्राइस वाइज कितना चेंज मिलता है, वहीं Features वाइज बेसिकली आपको कितना चेंज मिलने वाला है। अगर बात करें दोनों वेरिएंट के प्राइस की, तो ZXi CNG का ऑन रोड प्राइस है तेरह लाख तीस हज़ार रुपये, वहीं VXI CNG का ऑन रोड प्राइस है बारह लाख छः हज़ार रुपये। दोनों वेरिएंट के बीच में एक लाख पच्चीस हज़ार, एक लाख तीस हज़ार रुपये का बेसिकली आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। वही Features वाइज आपको ZXi variant में काफ़ी सारे Features मिलने वाले हैं। हालांकि डायमेंशन में कोई भी चेंज आपको नहीं मिलेगा, सेम डायमेंशन यहाँ पे मिल जाता है, बट जो पैसा आप पे करोगे एक्स्ट्रा एक लाख बीस हज़ार रुपये वो करोगे आप Features के। जैसा कि आप सामने देख पा रहे हो, ZXi variant में आपको एड ऑन मिल जाते हैं फॉग लैंप, ये देखिए। वहीं VXI variant में फॉग लैंप आपको नहीं मिलेंगे। हालांकि जो हेडलैम्प्स है ये आपको सेम मिलते हैं। वहीं गाड़ी के ग्रिल में भी आपको कोई भी चेंज नहीं मिलने वाला। अर्टिगा का रोड प्रेजेंस काफ़ी ज़बरदस्त है। वन सेवन थ्री फाइव सत्रह सौ पैंतीस एम एम की गाड़ी में आपको ओवरऑल विड्थ देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं गाड़ी के टायर सेक्शन के बारे में, तो ये है इसका VXI variant. यहाँ पे आपको 15 इंच के टायर मिल जाते हैं, ब्लैक कलर में स्टील रिम कंपनी ऑफर कर रही है। लेकिन अगर हम आते हैं ZXi CNG variant में, यहाँ पे डायमंड कट में ड्यूल टोन एलोइज देखने को मिल जाते हैं। हालांकि टायर सेक्शन में कोई भी चेंज आपको नहीं मिलेगा, बट यहाँ पे आपको एलोइज एक्स्ट्रा देखने को मिल जाते हैं। बात करें ORVM के बारे में, तो ZXi CNG में जो ORVM है ये ऑटो फोल्डेबल एडजस्टेबल दोनों फंक्शन के साथ आता है, लेकिन VXI variant में आपको ऑटो फोल्डेबल नहीं मिलता। वहीं डोर हैंडल में भी आपको काफ़ी बड़ा चेंज मिलेगा। यहाँ पे आपको क्रोम फिनिश में डोर हैंडल मिल जाते हैं, वहीं इसके ऊपर आपको रिक्वेस्ट सेंसर कंपनी ऑफर करती है। को पैसेंजर साइड वहीं ड्राइवर साइड दोनों ओर जो है आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, लेकिन VXI variant में आपको सिंपल ही डोर हैंडल मिलते हैं, वहीं यहाँ पे आपको कोई भी रिक्वेस्ट सेंसर नहीं मिलता है। तो ये एक चेंज आपको दोनों वेरिएंट के साइड में मिलता है। और गाड़ी की लेंथ काफ़ी अच्छी है। गाड़ी के अंदर आपको फोर थ्री नाइन फाइव तैंतालीस सौ पचानवे एम की ओवरऑल लेंथ मिल जाती है। वहीं बात करें व्हील बेस के बारे में, तो गाड़ी में आपको सत्ताईस सौ चालीस एम एम का बेसिकली व्हील बेस देखने को मिलता है। अब चलते हैं रियर पार्ट में, तो कुछ ऐसा लुक निकल के आता है अर्टिगा के रियर में। ये देखिए, और रियर से गाड़ी काफ़ी बढ़िया लगती है। वहीं बात करें चेंजेस की, तो ZXi CNG variant में जो रियर वाला पार्ट है, यहाँ पे आपको डिफोगर मिल जाता है, रियर वाइपर और रियर वॉशर मिल जाता है। पीछे आपको CNG की बैजिंग देखने को मिलेगी। वहीं बूट के ऊपर आपको जो है क्रोम का ट्रीटमेंट देखने को मिल जाता है। वहीं अगर बात करें VXI CNG की, तो यहाँ पे जो है आपको कोई भी डिफोगर रियर वाइपर देखने को नहीं मिलेगा, ना ही आपको यहाँ पे क्रोम का ट्रीटमेंट देखने को मिलता है। अगर बात करें गाड़ी के टेल लैम्प यूनिट की, तो दोनों ही वेरिएंट में आपको सेम टेल लैम्प यूनिट मिल जाती है, जो कि आपको LED लाइट के साथ मिलती है। वहीं इंडिकेटर आपको दोनों वेरिएंट में सेम मिलते हैं। 4 पॉइंट्स मिल जाते हैं पार्किंग सेंसर के, वहीं पीछे आपको रिफ्लेक्टर भी देखने को मिल जाता है। अब चलते हैं बूट की तरफ। तो ये है Ertiga CNG का बूट स्पेस और यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार का बूट स्पेस मिलता है। पीछे आपको पैंसठ लीटर वाटर कैरिंग कैपेसिटी का टैंक मिल जाता है, जिसके अंदर आठ किलो से लेकर नौ किलो तक बेसिकली आपको गैस देखने को मिल जाती है। टैंक होने के बाद कुछ इतना स्पेस यहाँ पे आपको मिलने वाला है। वहीं जो सीट है आप इसको बस इतना ही रिक्लाइन कर सकते हैं। ये देखिए, टैंक होने के बाद जो स्पेस है वो बूट में बिल्कुल भी नहीं बचता, बट हाँ अगर आप इन सीट को फोल्ड कर लेते हैं तो अच्छा खासा बेसिकली बूट स्पेस निकल के आ जाता है। मैं फोल्ड करके दिखा देता हूँ, ये देखिए फोल्ड होने के बाद बेसिकली कुछ इतना बूट स्पेस निकल के आ जाता है। वहीं प्रॉपर इंसुलेशन आपको यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पे आपको मिलता है ग्रैब हैंडल। एक लाख बीस हज़ार, एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये जो आप एक्स्ट्रा पे करोगे वो पे करोगे आप Features के। ZXi variant में आपको एड ऑन Features मिल जाते हैं। पहले लोगों को VXI variant ही लेना पड़ता था मजबूरी में, लेकिन काफ़ी लोग ऐसे होते हैं जिनको CNG के साथ साथ Features की भी नीड होती है, वो अब ZXi CNG को उठा सकते हैं। तो ये चेंज आपको एक्सटीरियर में मिलता है। अब चलते हैं इंटीरियर में। तो सबसे पहले आते हैं ZXi variant में। अच्छी बात ये यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर कंपनी ऑफर कर देती है और ऐसा लुक आपको जो है इंटीरियर में देखने को मिलता है। जो इंटीरियर है ये आपको ड्यूल टोन में मिल जाता है, ब्लैक और बेज का कॉम्बिनेशन बेसिकली यहाँ पे आपको मिलता है, काफ़ी अच्छा लगता है। वहीं डोर ओपनिंग यहाँ पे आपको काफ़ी वाइड मिलती है, एंट्री एग्जिट करने में दिक्कत नहीं होने वाली। डोर ट्रिम की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको ऑल फोर पावर विंडो के बटन मिल जाते हैं, स्पीकर यहाँ पे मिलता है, बोतल होल्डर है, वहीं यहाँ पे ORVM एडजस्टमेंट का बटन बेसिकली देखने को मिलेगा। यहाँ पे सबसे बड़ा चेंज आपको मिलेगा ये, ये देखिए यहाँ पे आपको वुडन एलिमेंट मिल जाता है जो कि आपको डोर्स में मिलेगा और डैशबोर्ड पे आपको देखने को मिलेगा। इससे गाड़ी के अंदर एक प्रीमियम लुक बेसिकली देखने को मिल जाती है। बात करें सीट के बारे में तो एज इट इज़ सेम यहाँ पे सीट मिलेगी जो कि फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ मिल जाती है। सभी सीट पे एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएंगे। अच्छी बात यह है ZXi CNG variant में आपको जो है ये देखिए हाइट एडजस्टमेंट फंक्शन मिल जाता है सीट पे, वहीं VXI variant में हाइट एडजस्टमेंट वाला फंक्शन नहीं मिलता। अगर बात करें स्पीकर्स के बारे में तो गाड़ी के अंदर आपको छः स्पीकर का सेटअप मिलेगा जिसमें चार स्पीकर और दो ट्वीटर मिल जाते हैं। वहीं Ertiga VXi CNG में आपको सिर्फ और सिर्फ चार स्पीकर ही मिलते हैं। बात करें डैशबोर्ड के बारे में तो कुछ ऐसा लुक निकल के आता है। वहीं यहाँ पे आपको इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन देखने को मिल जाता है, फ्यूल का यहाँ पे बटन मिल जाता है, CNG से पेट्रोल, पेट्रोल से CNG में लेने का। वहीं यहाँ पे आपको ट्रैक्शन का बटन मिलने वाला है। बैठते हैं गाड़ी के अंदर और बात करें गाड़ी की चाबी के बारे में तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार की की देखने को मिलेगी, लॉक अनलॉक के बटन के साथ, पीछे सुजुकी का लोगो मिल जाता है। अब करते हैं इग्निशन स्टार्ट। ये देखिए कुछ इस प्रकार का इग्निशन यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। स्टीयरिंग की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे डी कट स्टीयरिंग मिल जाती है, स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल यहाँ पे आ जाएंगे। वहीं यहाँ पे आपको वॉइस कमांड जैसे फीचर मिल जाते हैं। वहीं स्टीयरिंग एडजस्टमेंट अगर मैं चेक करूँ तो यहाँ पे आपको टिल्ट और तो यहाँ पे आपको टिल्ट एडजस्टमेंट ही मिलेगा, बट यहाँ पे आपको वॉइस कमांड जैसे फीचर मिल जाते हैं। वहीं नीचे आपको टेलीफोनिक बटन मिल जाएंगे, स्टॉक्स मिल जाते हैं वाइपर के एंड हेडलैम्प के, ये आपको जो है मैनुअल ही मिलते हैं। बात करें गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में तो यहाँ पे फुली एनालॉग इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। स्पीडोमीटर, आरपीएम मीटर दोनों मिलते हैं। फ्यूल गेज और टेम्परेचर गेज की यहाँ पे आपको अलग अलग यूनिट मिलती है। ये वाला जो गेज आप देख रहे हैं ये गेज है सीएनजी का और ये गेज है पेट्रोल का, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है दिखने में। बीच में एमआईडी मिल जाती है जिसमें काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आप बेसिकली शो कर सकते हो। ये है गाड़ी का सेंट्रल कंसोल। सामने आपको सेवन इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले के साथ, काफ़ी अच्छा लगता है। मारुति के ऑलमोस्ट सभी गाड़ियों में आपको ऐसा ही जो है इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिलेगा। ऑटोमेटिक एसी आ जाता है, ये देखिए बटन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है। वहीं फिट और फिनिश भी यहाँ पे आपको काफ़ी बेहतरीन सा मिल जाता है। नीचे ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट मिल जाता है, यूएसबी पोर्ट है, यहाँ पे आपको कोल्ड कप होल्डर मिल जाते हैं। बात करें गाड़ी के ग्लव बॉक्स के बारे में, बेसिकली छोटा सा है और ये आपको नॉर्मल ही मिलता है। Manual आईआरवीएम मिल जाता है। इस साइड में आपको टिकट होल्डर मिलेगा, को पैसेंजर साइड में आपको वैनिटी मिरर मिल जाता है। फाइव स्पीड का यहाँ पे आपको गियर बॉक्स मिलेगा और यहाँ पे आपको मिल जाता है आर्म रेस्ट जो कि आपको मूविंग मिलता है। इसके नीचे आपको छोटा सा स्टोरेज मिलने वाला है। ड्यूल एयरबैग यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, दोनों ही आपको आगे मिलते हैं। तो ये चेंज आपको basically Ertiga Z X I C N G में मिलेगा। ऑटोमेटिक एसी आ जाता है, इसकी कूलिंग डेफिनेटली काफ़ी अच्छी है, एक अच्छा सा लुक निकल के आता है। अगर गाड़ी में ज़्यादा Features होते हैं तो बेसिकली जो लुक है वो अपने आप जो है इंक्रीज हो जाता है। अब चलते हैं Ertiga V X I C N G में। तो ये लुक निकल के आता है Ertiga V X I C N G का। और देख ही पा रहे होंगे सामने जो वुडन एलिमेंट है वो यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा, उस तरफ ही जाके दिखाता हूँ तभी पता चलेगा। तो यहाँ पे आपको बॉडी कलर डोर हैंडल मिलेंगे, कुछ ऐसा लुक निकल के आएगा इंटीरियर में। V X I C N G variant है, इसलिए यहाँ पे जो की है ये आपको इस प्रकार की मिलेगी लॉक अनलॉक के बटन के साथ। वहीं यहाँ पे भी आपको ऑल फोर पावर विंडो के बटन्स मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको मिलेंगे सिर्फ चार स्पीकर, वहाँ पे आपको मिल रहे हैं छः स्पीकर। बाकी डोर ट्रिम आपको सेम मिलेगी, बट यहाँ पे जो वुडन एलिमेंट था वो यहाँ पे आपको नहीं मिलेगा। सीट पे आपको हाइट एडजस्टमेंट नहीं मिलेगा, बट हाँ रिक्लाइन एडजस्टमेंट जरूर मिल जाता है। बात करें स्टीयरिंग के बारे में तो जो स्टीयरिंग है यहाँ पे भी आपको डी कट मिल जाती है, वहीं स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल यहाँ पे आपको मिलने वाला है, बट यहाँ पे आपको वॉइस कमांड जैसे फीचर बेसिकली नहीं मिलने वाले। ठीक है, तो ये चेंज यहाँ पे मिलेगा, बाकी स्टॉक यहाँ पे आपको सेम मिलेगा। बात करें गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में तो ये भी आपको बेसिकली सेम ही मिलता है। बीच में एमआईडी मिल जाती है जिसमें आप काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन बेसिकली शो कर सकते हो। ये है सेंट्रल कंसोल, यहाँ पे मिल जाता है डबल डिन का इंफोटेनमेंट सिस्टम, नॉर्मल है, ब्लूटूथ एफएम that's it, और इससे ज़्यादा इसका यूज़ आप नहीं ले सकते। यहाँ पे आपको कोई भी वुडन एलिमेंट नहीं मिलने वाला, Manual एसी मिलेगा। नीचे ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट, यूएसबी पोर्ट, ये तो आपको सेम मिलेगा। यहाँ पे आपको कूल्ड कप होल्डर मिल जाता है, फाइव स्पीड का गियर बॉक्स, और यहाँ पे आपको जो है आर्मरेस्ट नहीं मिलने वाला। बाकी ये आपको सब कुछ सेम ही मिलता है।
तो बेसिकली ये चेंज आपको दोनों वेरिएंट में मिलने वाला है आगे से, तो ठीक है यार। यहाँ पे आपको फ्यूल का बटन मिल जाता है और यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल मिलेगा, ये भी आपको सेम ही मिलता है। बाकी एबीसी पेडल और साइड में आपको डेड पेडल कंपनी ऑफर कर रही है, ठीक है। तो आगे से आपको सिर्फ ये ही चेंज मिलने वाला है। अब चलते हैं गाड़ी के रियर सीट पे। तो ये है अर्टिगा की रियर सीट। बात करें गाड़ी की रियर सीट के बारे में तो यहाँ पे एज यूजुअल पीछे फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिल जाती है। सेंटर में आपको आर्मरेस्ट मिलेगा जो कि आपको टू कप होल्डर के साथ नहीं मिलने वाला। सेंटर में जो है आपको ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट भी मिल जाता है। वहीं इसके नीचे आपको थोड़ा सा स्टोरेज भी मिलने वाला है। सीट गाड़ी की काफ़ी अच्छी है। वहीं आपको रूफ के ऊपर एसी वेंट मिल जाते हैं। बात करें रियर डोर के बारे में तो ओपनिंग वाइड है, एंटर एग्जिट करने में दिक्कत आपको नहीं होने वाली। काफ़ी बड़े बड़े बेसिकली यहाँ पे डोर मिल जाते हैं। बोतल होल्डर है, स्पीकर है और यहाँ पे आपको क्रोम डोर हैंडल मिलता है। सीट के बारे में बात करें तो बैठने में काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी मज़ा आता है बैठने में और आप इन सीट को भी जो है रिक्लाइन कर सकते हो। बात करें रियर सीट के बारे में, इसको करता हूँ मैं डाउन, वन सेकेंड। ये देखिए, डाउन होने के बाद आप जो है पीछे वाली सीट में ऐसे एंट्री ले सकते हैं। पीछे भी आपको फैब्रिक अपहोल्स्ट्री मिल जाती है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, पीछे आपको बोतल होल्डर मिलेगा और पीछे भी आपको एक 12 वोल्ट का पावर सॉकेट देखने को मिल जाती है। बड़े बड़ी विंडो मिलेगी, जो बंदा अंदर बैठा है उसको अच्छा फील होगा। अब चलते हैं वी एक्स आई वेरिएंट के इंटीरियर में। तो ये है वी एक्स आई वेरिएंट का इंटीरियर। एज इट इज़ यहाँ पे सेम डोर मिलता है, यहाँ पे आपको कोई भी चेंज नहीं मिलने वाला। वहीं ऊपर आपको यहाँ पे एसी वेंट मिल जाता है, सेम यहाँ पे आपको सीट मिलेगी, बट पीछे जो है आपको ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट यहाँ पे भी मिल जाता है। बात करें रियर सीट के बारे में तो यहाँ पे सेम सीट मिलती है। सीट में बेसिकली कोई भी चेंज आपको नहीं मिलने वाला, बट यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का पावर एसेसरीज नहीं मिलने वाला। तो ये चेंज आपको दोनों वेरिएंट में मिलने वाले हैं। एक लाख बीस हज़ार, एक लाख तीस हज़ार रुपये आप सिर्फ एक्स्ट्रा पे करोगे यहाँ पे Features के। देखिए, अगर आप वी एक्स आई वेरिएंट लेते हो तो आप आफ्टर मार्केट जो काम करवाने जाते हो वहाँ पे भी पैसा लगता है, लेकिन अगर आप इसी प्राइस रेंज में एक लाख बीस हज़ार रुपये ऐड ऑन कर देते हो तो यहाँ पे Z X I C N G variant को उठा सकते हो। काफ़ी सारे Features बेसिकली यहाँ पे आपको मिल जाता है और जो आपका आफ्टर मार्केट काम होता है ना, आप उस चीज़ से बच सकते हो। ये काफ़ी बड़ा खर्चा हो जाता है जब हम कोई भी गाड़ी लेते हैं और उसको आफ्टर मार्केट लेके जाते हैं, तो वो जो खर्चा है वो यहाँ पे आपका बच जाएगा और आपको डेफिनेटली काफ़ी सारे Features यहाँ पे मिलने वाले हैं। और डिपेंड करता है आपका टेस्ट कैसा है, डिपेंड करता है आप गाड़ी को लेने में कितना पैसा लगाते हैं। Budget अच्छा बनता है भाई उठा लो Z X I C N G variant. Budget tight है तो भाई V X I C N G variant काफ़ी बढ़िया सौदा हो सकता है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much for watching.